है फ्रेंड्स आज मैं आपके साथ एक कॉंबो रसीपी शेयर करने वाली हूँ जो की है प्रेम वती में मिलने वाली साथवे खिच्डी और कड़ी तो चलिए फटा फट स्टार्ट करते हैं लेट्स गो सबसे पहले हम खिच्डी बना लेंगे उसके लिए मैंने यहां पर हाफ कप खिच्डी के चावाल लिए है वन थाट कप बिना जिलके वाली मूंग दाल ली है और वन थाट कप तूर दाल अब इसको दो से तीन बार पानी से वाश कर लेंगे और आधे गंटे के लिए बिगो देखे हमारे दाल और चावल अच्छे तरह से भीग गया है अब यह पानी हम निकाल देंगे इसके साथ साथ मैंने कुछ वेजटेबल्स लिए है यह मैंने फुल गोबिली है कैपसिकम है कैबेज है टमाटर है तीखी हरी मिर्च है और आलू है आपके पास जो भी वेजटे है और यहां पर मैंने हाफ कप लिया है आप अपनी चोइस के हिसाब से एड़स कर सकते हैं अब एक कुकर लेंगे इसमें एड़ करेंगे टू टेबल स्पून घी हमारा घी अच्छे से गरम हो जुका है अब इसमें एड़ करेंगे कुछ खड़े मसाले दो तेज पत्ते चक करेंगे वन टेबल स्पून मुंख फली के दाने मंदिर में जब खिचड़ी बनती है तो उसमें हिंका यूज नहीं करते हैं इसलिए मैं यहां पर नहीं डाल रही हूं अगर आपको पसंद है तो डाल सकते हैं एक मिनट के लिए भून लेंगे अब वन बाई वन हम सारे वे मले हम घर पे चिलके वाली यूज करते हैं लेकिन यहां पर बिना चिलके वाली मूंग दल और तूर दल लेनी है और चावल के हिसाब से डाल का प्रोपोर्शन ज्यादा या तो फिर बराबर होना चाहिए इस बात का खास त्यान रखना है तभी हम मंदिर जैसा टेस्ट डे लेक्टी स्बून हल्दी पाउडर उन्टेबस्पून लाल मिर्श पाउडर टेस्ट के अकॉडिंग नमकेड करेंगे और आप जायेगा मेरा सीकरेट मसाला और वो है 2 टेबल स्पून सांभार मसाला फ्रेंड्स ये हॉममेट सांभार मसाला है जिसमें हींग, प्याज या लसन का यूज मैंने नहीं किया था और स्वामी मंदिर में 9 अनियन, 9 गारलिक सांभार मसाला जरूर डालते है सब कुछ अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे 1 फोर्थ कप पानी एड़ करेंगे ताकि हमारे मसाले अच्छी तरह से मिक्स हो जाए और अब जाएगा दूसरा सिक्रेट इंग्रिडियन और वो है 1 टेबल स्पून कोकोनट पावडर फ्रेश धन्या एड़ करेंगे इसको एक मिनट के लिए कुक करेंगे उसके बाद एड़ करेंगे भिगोये हुए दाल और चावल इसका पानी नितार कर लेना है ताकि इसमें प्रॉमिनेंट स्मेल ना आए कभी कभी हम भिगोया हुए पानी एड़ कर देते हैं और उसकी वेज़े से खिचड़ी का पूरा टेस्ट खराब हो जाता है तो इस बात का खास प्यान रखना है अगे इसको एक मिनट के लिए सौटे करेंगे अभी इसमें पानी नहीं डालना है अब दाल और चावल के हिस कप पानी फ्रेंट्स मेजरमेंट एकलब सिंपल है यहां पर हमने हाफ कप चावल लिए थे और हाफ कप डाल ली थे तो टोटल एक कप के हिसाब से तीन कप पानी एड़ करना है लास्ट में एड़ करेंगे वन टीस्पून चीनी और ताजा कटा हुआ धन्या वैसे चीनी ड मिशें पर चार विसल लगा लेंगे तब तक हम सात्वी कड़ी बना लेंगे एक मिकसर देख सतंसरे दाही तोड़ा खटा लेना लेना है उसी भूम कई हिसाब से एक बॉल पानी लेंगे 2 चमच बैसनי एड़ करेंगे घर के भी का बनार्मल चमच है उसी हिसाब से हम 2 लेंगे अब इसमें मंदिर में बनने वाली कड़ी जैसा स्वाद देवलप करने के लिए एक सीक्रेट पैस्ट बना लेंगे उसके लिए एक खलबता लेंगे एक इच अध्रक का टुकड़ा दो तीखी हरी मिल और साथ से आठ कड़ी पते को हम कूट लेंगे इसमें अध्रक क बटा हुआ धनिया एड करेंगे और मिक्स कर लेंगे अब एक पैन गरम करेंगे इसमें एड करेंगे टू टेबल स्पून घी अगर आप चाहो तो घी की जगर तेल भी यूज कर सकते हो घी गरम हो जुगा है थोड़े से मेथी दाने वन टीस्पून राइड करेंगे वन ट देज पत्ते तीन से चार लॉंग और थोड़े से कड़ी पत्ते एड करेंगे और मिक्स कर देंगे हमारी राइड चटक गई है अब इसमें एड करेंगे हाफ कप पानी यहीं पर गलती करते हैं पानी की जगह वो हमने जो गोल बनाया था वो एड करते हैं लेकिन ऐसा नहीं करना है पहले पानी को अच्छी तरह से उबाल लेना है कि टेस्ट के ही सबसे नमक डालेंगे और ताजा कटा हुआ धन्या और इसको दो मिनिट के लिए उबाल लेंगे दो मिनिट हो चुके है अब एड करेंगे तैयार किया हुआ गोल उससे के साथ साथ एक कप पानी और डालेंगे क्योंकि हमारी कड़ी जब उबले की तो यह थोड़ी ठिक हो जाएगी मंदिर में जो कड़ी बनती है वह वाइट ही बनती है उसमें कभी हल्दी पावडर का य दाल सकते हैं देखिए अभी यह मुझे गाड़ी लग रहे है तो हाफ कप पानी और एड करूंगी और इसके साथ साथ एड करूंगी दो डालचीनी के टुकड़े डालचीनी कभी हमें तड़के में नहीं डालने चाहिए नहीं तो उसका पूरा फ्लेवर जल जाएगा इसी साथ साथ वन टेबल स्पून गुड एड करेंगे इसके जगह पर आप चीनी भी डाल सकते हो गुड का प्रपोर्शन आपका दहीं कितना खटा है उसके हिसाब से आप एडस कर सकते हो और यहां पर एक बार टेस्ट कर लेना है अगर आपको नमक कम लगे तो डाल सकते हैं अ इतने अच्छे खुश्बू आ रही है अभी आपको यह लिक्वीडी नसर आ रही होगी लेकिन स्वामी मंदिर में इसी तरह से खिच्डी मिलती है जब इसको हम मिक्स करेंगे और साव करेंगे तो यह अपनी औरीजनल कंसिस्टंसी में आ जाएगी पाफेक्ट देखिए से मंदिर जैसी कंसिस्टंसी हमें मिल गए है अगर आपको ज्यादा धीली पसंद नहीं है तो इसको थोड़ा उबाल कर आप ठिक कर सकते हो अब खिच्डी है तो घी तो जाएगा ही वन टेबल स्पून घी एड़ करेंगे और मेरा फेबरिट टाजा कटा हुआ तरनिया हमारी खिच्डी की कंसिस्टंसी एक तम प्रॉपर है देखते ही खाने को मन करें इतनी अच्छी बनी है अगर आप इस रेसेपी को फॉलो करेंगे तो आपकी खिच्डी और कड़ी सेम टू सेम प्रेमवती जैसी बनेगी और अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो फटाफट इसको लाइक और शेर कर दीजिए और चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब करना मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तिल धन बी हैपी बी हल्दी